दोस्तों बालों की कई समस्याओं से चुटकारा पाने के लिए एलोवेरा और नीमबू का इस्तिमाल बहुत फाइदेमन साबित हो सकता है। बालों के जड़ना, धीमा विकास, ड्राइ हेर, डेंडरफ कुछ ऐसी समस्याइं हैं, जिनका हम में से ज़्यादा तर लोग आए दिन करते हैं। यह बालों की लगभग सभी समस्याओं से चुटकारा पाने के लिए एक बेहत प्रभावी और कारगन उस्खा है। बस आपको इसका इस्तिमाल करने का सही तरीका पता होना चाहिए। जानते हैं बालों के लिए ऐलोवेरा और नीम्बू के फायदे और लगाने का आसान तरीका। बालों के लिए कैसे फायदे मंद है ऐलोवेरा और नीम्बूू। ऐलोवेरा और नीम्बू दोनों में ही बालों के लिए जरूरी लगभग सभी जरूरी तत्व मौजूद होते हैं। ऐलोवेरा विटामिन B1, B2, B6, B12 और C का अच्छा स्रोत है। वही नीम्बू में भी विटामिन C और सिट्रिक एसिड होता है। इसके अलावा ऐलोवेरा में एंटी बैक्टिरियल, एंटी सेप्टिक गुन मौजूद होते हैं। अधैयन में पाया गया है कि ऐलोवेरा में मौजूद सिस्टीन और लाइसिन नामक योगिक बालों की समस्याओं को दूर करने और घहने, मजबूत बाल पाने में मदद करते हैं। बालों में ऐलोवेरा और नीम्बू लगाने से कई फायदे मिलते हैं। बाल झढ़ना कम होते हैं, ऐलोवेरा और नीम्बू आपके स्कैल्प में ब्लद सकूलेशन को बहतर बनाते हैं और बालों की जड़े मजबूत होती हैं। ये डेमेज बालों को रिपैर करने में सहायक है और बालों का झढ़ना कम करते हैं। डेंडरफ साफ होता है, डेंडरफ की समस्या से छुटकारा दिलाने में अलोवेरा और नीमबू का मिश्रन बहुत फायदेमंद है, क्योंकि इसमें सिट्रिक एसिड और एंटी बैक्टिरियल गुन मौजूद होते हैं, ड्राइ और फ्रिजी बालों से छुटकारा मिलता है, अगर अपने अमित रूप से बालों में अलोवेरा और नीमबू लगाते हैं, तो इससे बालों को परियाप पोशन प्रदान करने, मौईस्चराइच करने और डेमेज को रिपेर करने में मदद मिलती है, बालों का विकास तेजी से होता है, अलोवेरा और नीमबू का मिश् करना रोकता है और मजबूत बनाता है स्कैल्प में ब्लड सकुलेशन में सुधार करता है जिससे बालों की विकास में मदद मिलती है स्कैपलर की समस्याएं दूर होती है एलो वेरा और नीमबू में मौजूद एंटी बैक्टिरियल गुंड स्कैल्प में अलजी खुजली दिलाने में मदद गार हैं बालों में एलो वेरा और नीमबू लगाने के लिए आपको सबसे पहले एलो वेरा जेल और नीमबू का रस बराबर मात्रा में लेना है आप अपने बालों की जरूरत के अनुसार इनकी मात्रा निर्धारित कर सकते हैं दोनों को अच्छी तरह मि दोले, लेकिन केमिकल वाले शैंपू का प्रयोब करने से बचे, बाल धोने के लिए साधे पानी का प्रयोब करे, आप इस मिश्रन सब्ताह में 2-3 बार लगा सकते हैं.